Hello everyone, welcome to GYANSTHALI classes. So guys, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो 19 जनवरी यानी कि आज जो पब्लिक नोटिस आया है उसमें क्या-क्या बातें बताई गई हैं और वो किस तरह से आपके लिए ज़रूरी है जानना। सो, ये पब्लिक जो नोटिस है वो आज गाइस जारी किया गया है। इसमें करेक्शन के रिगार्डिंग चीज़ों पे बात की गई है कि आप अपने फॉर्म में किन चीज़ों को एडिट कर सकते हैं, किन चीज़ों को यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हैं, इन सारी चीज़ों को हम बात करेंगे आज के इस वीडियो में। तो यहाँ पर जो ड्यूरेशन है, पहली बात तो कि 19 जनवरी से लेके 20 जनवरी तक ही आप रात में ग्यारह साढ़े जो ग्यारह बज के पचास मिनट तक ही इसमें करेक्शन कर सकते हैं। अब इसमें कहाँ कहाँ कौन कौन सा फील्ड होगा उस पर ज़रूर बात करेंगे। तो ये बहुत जानना ज़रूरी है कि किन किन चीज़ों में आप यहाँ पे करेक्शन कर सकते हैं और किस में से एकदम से भी करेक्शन नहीं कर सकते हैं। Correction facility available apply for category, यानी कि आप अपनी कैटेगरी में चेंज कर सकते हैं, आप अपनी क्वालिफिकेशन में चेंज कर सकते हैं, आप रिसर्च में चेंज कर सकते हैं, एक्स सर्विस मैन है या नहीं है, आप अपने मीडियम में भी चेंज कर सकते हैं। All the registered candidate for the said examination are advise to visit the website and verify the particular. ठीक है, तो यहाँ पर जो आप अपनी वेबसाइट को विजिट करके भी जान सकते हैं। इवन मैं आपको अभी यहाँ पे करके भी दिखाऊंगी कि किस तरह से करेक्शन करेंगे। अगर मान लीजिए आपने एससी से आपसे पहले एससी फॉर्म भर गया था और आप उसे जनरल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, या पहले मान लीजिए आपने ईडब्ल्यूएस भर दिया था, अब उसे आप जनरल में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो जो भी यहाँ पे एडिशनल फीस होगी वो आपको पे करनी होगी। तो एडिशनल फीस को पे करने के लिए आपको ये सारी सुविधा मिलेगी। और ये जो यहाँ पे एक्सटेंशन के लिए ओपन हो रहा है गाइज, ये लास्ट टाइम हो रहा है, तो इसलिए इसको ज़रूर आप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको किसी भी तरह की कोई फैसिलिटी नहीं दी जाएगी। और यहाँ पर बहुत कोशिश की गई थी कि कैसे भी इस डेट को एक्सटेंड किया जाए। बहुत मेरा बात हुई थी कि किस तरह से आपकी डेट को थोड़ा सा एक्सटेंड कर दिया जाए, क्योंकि कई सारे लोगों को फॉर्म भरने में प्रॉब्लम आई आ रही थी। उन्होंने प्रॉमिस भी किया था बट उन्होंने फाइनली उसको नहीं कंसीडर किया। That means कि अब इस तरह से कोई डेट भी अभी वो एक्सटेंड नहीं करेंगे। आपको लग रहा है यहाँ पे nta के रुख से कि जो भी चीज़ें हो रही हैं वो बस फटाफट ये लोग करके आपका एग्ज़ाम लेना चाहते हैं। सो गाइज, अगर आप अभी तक आपने अपना फॉर्म नहीं किया है करेक्शन तो ज़रूर कर लें, पहली बात। दूसरी बात यह है कि आपको लगता है आपने सब सही फिल किया है, फिर भी एक बार रिव्यू कर लें और रिव्यू करने के बाद ही उसको करेक्ट कर दें। आ तो आइए अब देखते हैं कि किस तरह से यहाँ पर क्या एक और इन्फॉर्मेशन है इसी में कि आप जो कैंडिडेट अपना आधार जो है वो वेरी, दो तरह के लोग हैं, कुछ लोगों ने अपना आधार वेरीफाई किया है, कुछ लोगों ने अपना आधार वेरीफाई नहीं किया है। पहली बात तो ये, चाहे अपने आपने आधार वेरीफाई किया है या नहीं किया है, दोनों चीज़ों में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये वॉलेंटियर था, कोई फोर्सफुली नहीं था। अगर आपका मन है तो आप आधार को वेरीफाई कराइए, नहीं है तो मत कराइए।
वो कैंडिडेट जिनका आधार वेरीफाइड है, no change allowed in mobile number, email ID, permanent address और जो भी आपका करस्पॉन्डेंस एड्रेस है उसमें आप किसी भी तरह का चेंज नहीं कर सकते हैं। कैंडिडेट का नेम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर में भी आप किसी तरह का चेंज नहीं कर सकते हैं। फोटो में कोई चेंज नहीं कर सकते हैं। इवन जो भी आपका फादर नेम है या मदर नेम है उसमें भी किसी तरह का कोई चेंज नहीं कर सकते हैं। जिनका आधार आधार वेरीफाइड नहीं है वो लोग भी मोबाइल, ईमेल आईडी, एड्रेस और करस्पॉन्डेंस एड्रेस में चेंज नहीं कर सकते हैं। वो लोग भी यहाँ पे फोटो में चेंज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा क्या क्या चेंज आप कर सकते हैं यहाँ पे, जो चेंज यहाँ पे अलाउड है तो दोनों में ही ये चेंज अलाउड है। आप देख सकते हैं कि आप यहाँ पे कैंडिडेट जो हैं वो अपने मदर फादर का नेम चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा कैंडिडेट की कोई और भी डिटेल है तो उसको चेंज कर सकते हैं। अब देखते हैं कि एक्चुअल में जब हम इस फॉर्म पे जाते हैं तो फॉर्म का लुक आपको कैसा दिखेगा। तो जब आप इस फॉर्म पे जाते हैं तो यहाँ पर आपको ओपन करना पड़ेगा कि यूजीसी का जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसके लिए एक नई विंडो आपके सामने ओपन हो जाएगी और इस नई विंडो पे आप यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे और यहाँ पे ये सिक्योरिटी पिन डालने से क्या होगा कि आपका जो फॉर्म है वो आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर ये यहाँ पे आने के बाद ये रजिस्ट्रेशन फॉर्म ये सारी चीज़ें हैं, यहाँ पे हम एप्लीकेशन फॉर्म में एडिट कर सकते हैं। तो देखते जाइएगा, यहाँ पे जाके आपको ओटीपी डालना पड़ेगा जो ओटीपी मेरे मोबाइल पे इन्होंने सेंड किया होगा। अब जैसे ही मैंने यहाँ पे ओटीपी डाली गई, यहाँ पे भी ये सारी जो डिटेल है वो ओपन होके मेरे सामने आ चुकी हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि कॉन्टैक्ट डिटेल में मैं यहाँ पे चेंज कर सकती हूँ। तो देखिए कॉन्टैक्ट डिटेल में आप किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं कर सकते हैं। पर्सनल डिटेल की बात करते हैं तो पर्सनल डिटेल में अगर मैं अपना नाम और डेट ऑफ बर्थ और ये सारी चीज़ें छोड़ दूँ तो बाकी सारी चीज़ों में यहाँ पे चेंज हो सकता है। अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे एग्जाम सेंटर की डिटेल क्या रहेगी, क्वालिफिकेशन की डिटेल क्या रहेगी, एडिशनल डिटेल्स क्या है, डॉक्यूमेंटल अपलोड क्या है, तो जब मैं डॉक्यूमेंट अपलोड पे आती हूँ तो यहाँ पे फोटो को नहीं कर पा रहे हैं हम चेंज। अब एग्जामिनेशन सेंटर की डिटेल, एग्जाम की डिटेल में लैंग्वेज की बात करते हैं कि अगर सपोज आप अपना लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं, जो सबसे बड़ा इशू आ रहा है, तो आप इसे इंग्लिश कर दीजिएगा या इंग्लिश आपसे हो गया है तो हिंदी कर सकते हैं। यानी कि डिटेल स्पेशली लैंग्वेज का जो डिटेल है उसको हम चेंज कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को देखते हुए सबसे अंत में हम आएंगे कि फाइनल डिटेल को अगर हमें चेंज करना है तो किस तरह से यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो फाइनल सबमिट पे आइएगा।
फाइनल सबमिट पे आने के बाद आप इस एक बार अपना पूरा फॉर्म रिव्यू कर लीजिएगा। रिव्यू करने के बाद आपको यहाँ पर आपका नेम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे अच्छे से देख ली हैं और देखने के बाद आप अपने फॉर्म को पूरी तरह से फाइनली सबमिट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी आपके मन में डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है, तो प्लीज़ आप ज़रूर मुझे लिखें कमेंट बॉक्स में। I will try to solve your query और इस तरह से हम आपकी सारी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। फिर बाद में हम जाके अपने करेक्शन फॉर्म को इस तरह से डेवलप डाउनलोड कर सकते हैं और सबसे अंत में जाके आप इसको सेव कर दीजिएगा। डाउनलोड कंफर्मेशन पेज, ये डाउनलोडिंग हो रही है। तो इस तरह से आप अपने फॉर्म को ज़रूर एक बार रिव्यू कर लीजिएगा। रिव्यू करने के साथ साथ आप इसको ज़रूर एक बार चेक कर लीजिएगा। अब ये मेरा जो फॉर्म है वो बिल्कुल ही सही सलामत भर गया है और भरने के साथ ही साथ ये अब फाइनली करेक्शन होने के बाद भी सबमिट हो चुका है। So thank you so much guys and wish you all the best.